कोरोना वारस के बढ़ते संक्रमन को रोकने सैनिटाइजेशन ही सबसे कारगर साबित होती नजर आ रही है यही कारण है कि लोगों को बार-बार साबुन और सैनिटाइजर से हाथ धोने की अपील भी की जा रही है ताकि संक्रमन को रोका जा सके बीती दिनों 36 गड में सबसे पहली बार जगदलपूर में किशी विभाग के द्वारा सैनिटाइजर टनल बनाया गया था जिसे जगदलपूर के बाजार में लगाया गया जिससे मार्केट में आने जाने वाले सभी लोग खुद को पूरी तरह से सैनिटाइज कर सके वहीं अब रैपूर नगर निगम की पूरी टीम कोरूना संक्रमन के बचाओ के लिए शहर को सैनिटाइज करने में जुटी हुई है इसी कड़ी में निगम मुख्याले में सैनिटाइजर टनल लगाया गया है जिससे निगम में आने वालों को इस टनल से होकर ही भीतर प्रवेश दिया जाता है जो करूना से बचाओ के लिए बेहत कारगर साबित हो सकती है वहीं राइपूर महापा और एजाज धेवर ने बताया कि यह टनल दान में नगर निगम को प्राप्त हुई है जो काफी अच्छी है निगम मुख्याले में डेमो के रूप में इसे लगाया गया है इसका व्यापक असर मिलने के बाद शेहर के अन्य जगहों पर भी ऐसे ही टनल लगाया जाएंगे देखें एक मसीन लगाई गई है किसी ने दान की ने मॉडल के तौर पर एक तो उन्होंने दिया है कि आप इसको एक बंचेक करो और यदी वाक्य में अच्छी होगी क्योंकि यह तो दान के रूप में आई है एक थाची होगी है मशल और भी जगे यह अगाया है और भी जगह जगा एकलई जाहिए तो किसी को mourत इपक्यों और होगी तो और भी जगह लगा है करोना वायरस हर तरफ ठला हुआ है इससे बचाव के छड़काव में जो हम हाथ में सेनिटाइज़ा लेकर रखड़ते हैं तो इसमें पूरे शेरी में लगा नहीं बाते हैं यह मशीन इसने लगी है कि पूरे बॉड़ी में एक साथ आपका सेनिटाइज होते हैं आप जाएं क लगा हुआ इसके बाद अब सब जखा लगते जाए गई है बहराल कोरोना से निगपटने निगम अमला मुस्तेदी से जुटा हुआ है वहीं हर संभव प्रयास करते भी नजर आ रही है सैनिटाइजर टनल का डेमो यदि सफल होता है तो इसे शहर के कई हिस्सों में निगम अपने खर्च पर लगाने पर विचार करेगा विरो रिपोर्ट देश टीवी